जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 ka itihaas का तीसरा चैप्टर यावर Yayawar samrajya का Part 1 करने वाले हैं। और आज के इस वीडियो में हम लोग जितने भी सवाल को कवर करेंगे उसको हम लोग ट्रिक से याद करेंगे इसी वीडियो में, यानी ये वीडियो देखने के बाद आपको किसी भी प्रकार का रट्टाफिकेशन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इसी वीडियो में हम आपको ट्रिक से याद करवाने वाले हैं। तो ये इसका Part 1 है। लगातार वीडियोस देखने के लिए पार्ट 2 पार्ट 3 भी इसके बाद आएगा। तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा और अपने व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आप दिए गए लिंक पे क्लिक करके जो है आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या नहीं तो दिए गए नंबर पे भी संपर्क करके आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल हमारा क्या है। सबसे पहले सवाल में पूछा गया है कि Yayawar शब्द का अर्थ क्या होता है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि Yayawar शब्द का अर्थ क्या होगा। पर्यटक होगा, जनजाति होगा, घुमक्कड़ होगा या फिर मूर्ख होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा घुमक्कड़। क्या हो जाएगा? घुमक्कड़ हो जाएगा। ट्रिक की अगर हम बात करें तो Yayawar, ठीक है, तो Yayawar यहाँ वहाँ, हम लोग घुमक्कड़ को क्या बोलते हैं, यहाँ वहाँ घूमते रहते हो, यहाँ वहाँ, ठीक है, तो या या, ठीक है, तो घुमक्कड़, इसको याद रखिएगा, ये आपको दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 2 पे। क्वेश्चन नंबर 2 में आपसे कहा जा रहा है कि मंगोलों ने किसके नेतृत्व में अपने पारस्परिक सामाजिक व राजनीतिक रीति रिवाजों को रूपांतरित कर एक भयानक सैनिक तंत्र तथा शासन संचालन की प्रभावी पद्धतियों को सूत्रपात किया था। ठीक है, तो किसके लिए किया था? तो चंगेज़ खान के नेतृत्व में किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अब इसको याद कैसे रखेंगे? तो देखिए यहाँ पर जो चार नाम आपको दिख रहा है, यहाँ पर जो है चंगेज़ खान जो है यही थोड़ा दि-, ये दिखने में ही भयानक था, ठीक है, बस आपको ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको यानी इसका नाम याद आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 3 पे। क्वेश्चन नंबर 3 में कह रहा है कि निम्न में से किस इतिहासकार ने मंगोलों का गोपनीय इतिहास लिखा था। गोपनीय का मतलब क्या होता है? गोपनीय का मतलब होता है उसको छिपा कर रखना, है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने मंगोलों का गोपनीय इतिहास लिखा था। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शंस नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शंस नंबर बी है हमारा, ऑप्शन नंबर बी में है इगोर दे रखे वेल्ट्स, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, आ, इसको ट्रिक से याद कैसे रखेंगे। कोई भी चीज़ जैसे कि होता है गोपनीय, क्या रखा है, गोपनीय को रखा जाता है, बोलता है ना हमारी बात को आप गोपनीय रखो, ठीक है, इस चीज़ को आप गोपनीय रखो। गोपनीय का मतलब लोगों से छिपा कर रखो, रखो से रखे, यहाँ पे देखिए रखे वर्ड का इस्तेमाल किया गया है, तो इगोर दे रखे वेल्ट्स, ठीक है। यानी कि ऑप्शंस देख करके आपको याद हो जाएगा, ठीक है, कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम 4 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 4 में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्न में से किस वर्ष चंगेज़ खान ने मंगोलों का सार्वभौम शासक, मंगोलों का सार्वभौम शासक घोषित किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सन बताना है।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर चार का, तो वो हो जाएगा बारह सौ छः में, ठीक है। तो बारह सौ छः इसका सन है। सन में क्या ट्रिक लगाना, सन को तो ऐसे आप लोगों को रटना ही पड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर अगर हम पाँच की बात करें तो क्वेश्चन नंबर पाँच में फिर से आपसे पूछा गया निम्न में से किस वर्ष चीन में युआन राजवंश का अंत हुआ था। तो युआन राजवंश का जो अंत हुआ था वो हुआ था तेरह सौ अड़सठ में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, इसको भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहा जा रहा है कि अपने किस पुत्र के बारे में चंगेज़ खान ने यह संकेत दिया था कि उसका उत्तराधिकारी होगा, ठीक है। तो उत्तराधिकारी होगा, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ओगोदेई, ठीक है। तो जब कोई, जब किसी से हम सवाल पूछते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं भाई उत्तर दो, ठीक है, उत्तर दो, उत्तर देई, ठीक है, उत्तर दो, उत्तर देई, इस तरह से बोलते हैं ना। तो यहाँ से उत्तराधिकारी से देई यानी कि ओगोदेई आपको याद आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, मतलब कि हिस्ट्री क्या होता है, थोड़ा सा यह टफ होता है, तो थोड़ा सा आप दिमाग लगा करके इसको आसान बना सकते हो। तो निम्न में से किसने सुनहरा गिरोह का गठन किया था, है ना, गोल्डन। तो सुनहरा ग्रह का जो गठन किसने किया था, तो चोजी ने। किसने किया था? चोजी ने किया था सुनहरा गिरोह का गठन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तो बड़ा टफ है ट्रिक लगाना, तो हम यहाँ पर भी आपको एक ट्रिक से समझा सकते हैं। जैसे कि कोई भी चीज़ सुनहरा होता है, गोल्डन होता है, तो वो क्या होता है। अभी हम मेरे मेरे देखिए कुछ भी बोलोगे ना, कोई भी चीज़, चीज़, चीज़ वर्ड यहाँ पे आपको निकल के आता है कि, कि जो गोल्डन होता है, कोई भी चीज़ होती है, ठीक है, तो चीज़, चीज़ से चोजी, ठीक है, याद आ जाएगा आपको, कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम आठ की बात करें तो क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि चंगेज़ खान की विधि संहिता क्या कहलाती है, ठीक है। ऑप्शंस यहाँ पर आपको यहाँ पे दे दिया गया है कि चंगेज़ खां की जो विधि संहिता है वो क्या कहलाएगी, चेरेज है, यास है, तो उलूस है, या फिर पैजा है। तो इसकी जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यास हो जाएगा। चंगेज़ खान का जो विधि संहिता है वो कहलाती है यास, ठीक है। बात समझ में आया? देखिए विधि का मतलब होता है लॉ, लॉ का मतलब होता है या कानून, ठीक है। विधि संहिता, संहिता पूरा एक का एक पूरा बंडल तैयार करना कानून का। तो चंगेज़ खान की जो विधि संहिता क्या कहलाती है, यास। तो लोगों को क्या होता है ना, यास यानी कि आस, यास से क्या हो जाएगा, आस। तो लोगों को क्या होता है, आस होता है। किसके ऊपर आस होता है, कानून के ऊपर आस होता है, कानून के ऊपर भरोसा होता है। तो यास से आप लोग आस याद रखिएगा, उसको आस किस पे रहता है लोगों को, तो विधि संहिता पर। क्वेश्चन नंबर आते हैं नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन पे कहा जा रहा है आपसे कि निम्नलिखित में से किस शहर पर विजय प्राप्त करने के पश्चात 1220 ईस्वी में चंगेज़ खान ने वहां के अमीर मुसलमान निवासियों का उत्सव मैदान में एकत्र कर उनकी भर्त्सना किया, ठीक है, यानी क्रूरता दिखाई। तो समरकंद का बुखारा, बल्ख, निशापुर, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बुखारा, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए यहाँ पे ट्रिक क्या लगाएंगे हम लोग कि देखो भाई जिसको बुखार होता है वो पहले से ही पीड़ित होता है, ठीक है, तो बुखार वाले व्यक्ति के साथ आपको जो है अत्याचार नहीं करना चाहिए। बात समझ में आया कि नहीं? तो बुखारा, इस तरह से याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम दस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर दस में आपसे कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से खाना बदोश जाति कौन सी है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से कौन खाना बदोश जाति है, मंगोल है, हून है, शक है या फिर उपयुक्त में से सभी होगा। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से सभी। सभी जो है यहाँ पर क्या है, खाना बदोश जाति है। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में हमने 10 सवाल आपको ट्रिक से करवा दिया। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट पार्ट के लिए आप लोग जितना जल्दी टाइप कीजिए नेक्स्ट पार्ट, कमेंट में ज़रूर लिखिए नेक्स्ट पार्ट, हम जो है आपके लिए जल्दी से जल्दी नेक्स्ट पार्ट लेकर इसका आएंगे। आशा करते हैं कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। और हाँ, साथ ही साथ आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.